बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये भारत का बजट है, यानी ग्रामीण अर्थव्यवस्था, किसान और किसान कल्याण के लिए बहुत ढेर सारे प्रावधान इस बजट में किए गए हैं। लेकिन क्या किसानों को टैक्स के मोर्चे पर भी कुछ राहत मिली है? उसको समझने के लिए आज हमारे साथ हैं बहुत ही खास मेहमान डॉक्टर Hasmukh Adhia, देश के राजस्व सचिव। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। सबसे पहले तो हम सभी लोग जानते हैं कि देश में किसानों पर कोई भी टैक्स नहीं लगता है, वो टैक्स के दायरे से बाहर हैं। लेकिन उनके लिए जो इनपुट्स होते हैं जिसका वो इस्तेमाल करते हैं अपनी खेती किसानी के लिए, उस पर शायद आ, कुछ लोग का कहना है कि टैक्स इंसेंटिव दिए जाने चाहिए क्योंकि उनकी कीमतें कम होनी चाहिए जिससे किसानों को फ़ायदा हो। क्या कुछ ऐसा किया गया है इस बजट में?
ज़रूर, बहुत कुछ किया है इस बजट में टैक्सेशन में भी किसानों के लिए। पहली बात तो ये है कि जो फर्टिलाइज़र होता है उसके अंदर एक माइक्रो न्यूट्रिएंट भी डाला जाता है। वो माइक्रो न्यूट्रिएंट का जो टैक्स का दर था अभी तक वो 12 परसेंट था, उसको घटा के 6 परसेंट किया गया है। तो उससे क्या होगा कि जो फर्टिलाइज़र बन रहे हैं वो उसमें थोड़ा माइक्रो न्यूट्रिएंट जो डालते हैं वो उस उतना सस्ता हो सकता है। दूसरा कि जो किसान के लिए मोटर होती है, सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है, तो उसके अंदर जो पार्ट यूज़ होते हैं, electric motor, shaft, sleeve, chamber, impeller, washer, ये सब जो पार्ट है उसके ऊपर भी ड्यूटी जो है वो साढ़े बारह परसेंट से घटा के छः परसेंट की गई है। तो उससे भी हमारी ये उम्मीद है कि सेंट्रीफ्यूगल पंप जो है वो सस्ता हो सकता है। दूसरा जो है कि किसानों को जो अपनी प्रोडक्ट को बाद में स्टोर करने के लिए कोल्ड चेन और रेफ्रिजरेटेड कंडीशन में उसको ट्रांसपोर्ट करना होता है, तो उसके लिए जो रेफ्रिजरेटेड कंडीश रेफ्रिजरेटर कंटेनर आते हैं, बड़े-बड़े जो बक्से आते हैं, जो फ्रीज रेफ्रिजरेटर होते हैं, तो उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी पहले 10 परसेंट थी और एक्साइज ड्यूटी थी 12.5 परसेंट। ये दोनों को घटा के 10 परसेंट को 5 परसेंट कर दिया है और साढ़े बारह परसेंट को छः परसेंट कर दिया है। सो इससे क्या होगा कि जो किसानों की खेत पैदाश होती है वो माल बिगड़े नहीं, इसके लिए जो रेफ्रिजरेटर वाहन आते हैं उसकी कॉस्ट है वो कम हो जाएगी।
उसकी जो कॉस्ट है वो आधी हो जाएगी करीब। क्या ये बजट एग्रो प्रोसेसिंग सेक्टर के लिए भी इंसेंटिव देता है कुछ?
सरकार की योजना है स्टार्टअप इंडिया और दूसरी है स्टैंडअप इंडिया। ये दोनों युवाओं के लिए है, उन युवानों युवाओं के लिए कि जो अपना खुद का कोई व्यवसाय करना चाहते हैं एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ। तो इसमें जो स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर है उसको हमने इस बजट में तीन साल के लिए इनकम टैक्स में से छूट दी है। किसी पाँच साल में शुरू करने के बाद किसी भी पाँच साल में से कोई भी तीन साल में उसको छूट दे रखी है।
अब स्टार्टअप कौन कर सकता है कि जो आदमी के पास कोई नया टेक्नोलॉजी है और वो टेक्नोलॉजी से एक पूरा ही नया, नई किस्म से कोई प्रोडक्ट बनाने का वो तरीका ढूंढता है, ऐसी कोई इनोवेटिव टेक्नोलॉजी है, तो वैसा कोई अगर एंटरप्राइज करता है तो वो स्टार्टअप कहलाता है। और बाकी अगर कोई करता है व्यवसाय तो उसको स्टैंडअप कह, कह, कहते हैं। तो स्टार्टअप वाले एंटरप्राइज के लिए भी हमने छूट दी है। स्टार्टअप में हमने ये भी एक छूट दे दे दी है कि अगर आपके पास कोई कैपिटल नहीं है और अगर आप अपना घर या तो मकान या ज़मीन उसको बेच के अपने खुद के व्यवसाय में डालना चाहते हैं स्टार्टअप में, तो हम ये कह रहे हैं कि आपके ऊपर जो कैपिटल गेन टैक्स लगेगा वो भी आपको नहीं होगा। अगर आप अपने खुद के एंटरप्राइज बना बना के उसमें अगर वो प्रॉफिट जो हुआ आपको ज़मीन बेचने से उसके ऊपर जो प्रॉफिट हुआ उस वो पूरा का पूरा पैसा आप अगर उसमें डाल देंगे तो उसके ऊपर आपको कैपिटल गेन टैक्स नहीं लगेगा। तो ये सुविधा भी हमने इस बार टैक्स की बजट में दे दी हुई है।
चलिए, अब दूसरा, पहली बार हमने देखा है कि आपने जो ब्लैक मनी के लिए जो कंप्लायंस विंडो इस बार दिया है, जो घरेलू ब्लैक मनी है, काला धन को समस्या को निपटने के लिए, उसका एक हिस्सा आपने किसान कल्याण के लिए इस्तेमाल किया गया। एक तरह से एक इनोवेशन कह सकते हैं बजट में जो इस बार आपने इंट्रोड्यूस किया, ऐसा क्यों?
ऐसा है कि इस बार का जो बजट है वो भारत का बजट है, देश के गाँवों का बजट है। उसमें गाँव के लिए, किसान के लिए बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं, उसके लिए राशि जुटाई गई है। तो ये राशि को इकट्ठा करने के लिए पहली बार इस बजट में दो ऐसी टैक्स लगे हैं सेस, जो कि सिर्फ किसानों के काम में आएंगे। उस राशि का उपयोग सिर्फ किसान कल्याण में होगा, नहीं कि किसी और काम में होगा।
और ऐसा पहली बार हुआ है?
ऐसा पहली बार हुआ है कि किसान के नाम में कोई सेस लगा हो। एक तो सेस लगाया है हमने सर्विस टैक्स में कि जो भी लोगों को सर्विस टैक्स की लायबिलिटी है उनको पॉइंट फाइव परसेंट, आधा परसेंट और देना पड़ेगा, और उसको हम बोल रहे हैं कृषि कल्याण सेस, जो कि सर्विस टैक्स के ऊपर लगाया गया है। तो वो पॉइंट पॉइंट फाइव परसेंट की जो करीब पाँच हज़ार करोड़ की इनकम होगी वो पूरा किसानों के लिए यूज़ होगी। और दूसरा जो एक ब्लैक मनी को बाहर लाने के लिए सरकार ने एक योजना डिक्लेयर की है कि किसी के पास अगर बिना इनकम टैक्स पे किए हुआ काला धन है तो उसको एक पर्टिकुलर पीरियड में अगर वो डिक्लेयर करे पहली जून से लेके थर्टी सितंबर तक, तो सरकार कहती है कि आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ेगा उसके ऊपर और साढ़े सात परसेंट आपको देना पड़ेगा पेनल्टी और बाकी साढ़े सात परसेंट आपको किसान सरचार्ज देना पड़ेगा जो कि किसानों के काम में आएगा। सो जितना भी काला धन बाहर आएगा, ये जो हमारी कैंपेन होगी उसमें, उसमें से साढ़े सात परसेंट तो पूरा का पूरा वो किसानों के काम में उपयोग में आएगा। हम ये चाहते हैं कि देश के लोग किसानों की मदद करने के लिए भी अपना अपना काला धन इसमें निकाले और अपना टैक्स पे करके फिर सुख से अपना चैन की नींद सोए।
क्या आप हमसे शेयर कर सकते हैं कि आइडिया था किसका इस इस तरह से किसान कल्याण के साथ इस बड़ी समस्या को जोड़ना?
नो, प्रधानमंत्री जी का हमेशा ये व्यू रहा है कि हमको देश का ग्रामीण क्षेत्र का बहुत अच्छा विकास करना चाहिए। किसान और गांव में रहते युवकों के लिए भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करना चाहिए। तो इसी संदर्भ में जब ये बात आई कि भाई ये ऐसा एक एक्स्ट्रा रेवेन्यू मोबिलाइजेशन का सोर्स बन सकता है, तो प्रधानमंत्री जी का ये सूचन था कि उसको हम क्यों ना किसान के साथ जोड़े ताकि किसान को भी इसमें से फ़ायदा हो।
अंत में सर, <clears throat> पहले प्रोविज़न आ चुका है कि अगर आप पहले एक लाख था, अब दो लाख आपने कर दिया है कि आपको अगर परचेजिंग करनी है तो आपको पैन कोट करना होगा। बहुत सारे किसान भाई ऐसे हैं जिनके पास पैन संख्या नहीं है क्योंकि वो टैक्स देते नहीं हैं और इसलिए शायद ज़रूरी नहीं, हालांकि उनके पास होना चाहिए और मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे लोग पैन संख्या बनवाएंगे भी। <clears throat> लेकिन अगर वो शादी ब्याह के लिए अगर कोई बड़ी ख़रीदारी करते हैं तो उनको कोट करना ज़रूरी है। ऐसे में क्या उन्हें कुछ आप छूट देने जा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास पैन है ही नहीं?
देखिए, ऐसा है कि आज की तारीख में करीब करीब गांव में भी इसकी जागृति आ गई है और देश में करीब 24 करोड़ फैमिली, 25 करोड़ फैमिली है। वो 25 करोड़ फैमिली के सामने 22 करोड़ लोगों ने पान कार्ड ले लिया है। सो हम ये समझते हैं कि काफ़ी सारे लोगों ने पान कार्ड ले लिया है, लेकिन फिर भी किसान के लिए हमने ख़ास छूट दे रखी है। हमने ये बोला है कि अगर आप 2 लाख से ज़्यादा की ख़रीदारी कैश में करना चाहते हैं, नगद रकम से, तो आप कर सकते हैं, आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन आप एक फॉर्म छोटा सा होता है जो हर व्यापारी के पास रहेगा, फॉर्म नंबर 60, वो फॉर्म नंबर 60 आप दे दीजिए तो आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। खास करके ये प्रॉब्लम आता है ज्वेलरी की खरीदी में, ख़रीदारी में। तो जब ज्वेलरी के पास, ज्वेलर के पास कोई जाएगा तो हर ज्वेलर के पास ये फॉर्म नंबर 60 होता है। और फॉर्म नंबर 60 में सिंपल कॉलम है, आपका नाम, आपका व्यवसाय क्या है, आपको ये डिक्लेयर करना है कि मेरी जो इनकम है वो सिर्फ एग्रीकल्चर की है और उसके अलावा कोई टैक्सेबल इनकम मेरी नहीं है। और उसके साथ साथ आपको अपना जो ज़मीन का जो डॉक्यूमेंट है उसमें जैसे क्या बोलते हैं उसको गांव में खस्ता, खत, खतरा खतौली, आ, वो सब का एक डॉक्यूमेंट की कॉपी कि जो आपका ज़मीन का डॉक्यूमेंट है वो उसका एक कॉपी आपको ज़ेरोक्स साथ में दे देना है कि भाई ये मेरी ज़मीन है, मैं मैं खेती करता हूँ, मैं खातेदार हूँ।
हाँ, खतना खतौनी जो बोलते हैं, खतना जी,
तो उतना वो अगर दे दे और वो फॉर्म में साइन कर दे कि भाई मेरी और कोई आय नहीं है, मेरी कोई और इनकम नहीं है, तो फिर उसको कोई टैक्स नहीं लगेगा।
तो वो कानून का उल्लंघन नहीं करेंगे, वो किसी भी तरह का कानून का उल्लंघन नहीं करेंगे, नहीं भी है तो भी चलेगा।
फिर उसको वो पान नंबर नहीं भी है तो भी चलता है उसको।
सर, चूँकि आप देश के राजस्व सचिव हैं, आप भी सोचते होंगे कि देश में जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है वो थोड़ी सी बेहतर हो, लोगों की आमदनी बढ़े और भी लोग टैक्स दे, अब खुद से आगे आकर के टैक्स देना चाहें, तो आप, आपका अपना सपना क्या है ग्रामीण भारत को लेकर के, कैसे आप उनको देश के विकास की जो ये प्रक्रिया है उसमें शामिल करने के लिए आगे आने के लिए कह सकते हैं?
देखिए, हम समझते हैं कि गांव के विकास के लिए जो गांव के युवा लोग हैं वो अपने आप को स्किल से सज्ज करें, कोई ना कोई स्किल का अभ्यास करे, कोई स्किल डेवलपमेंट की कोई ट्रेनिंग ले। आज स्किल मैन पावर की पूरे देश में इतनी ज़्यादा ज़रूरत है, मैन्युफैक्चरिंग में भी है, अच्छे वेल्डर, अच्छे फिटर, और सर्विस सेक्टर में भी बहुत ज़रूरत है, नर्सिस है और बाकी व्यवसाय में भी बहुत ज़रूरत है। तो हम चाहेंगे कि गांव के युवा गांव में बैठे रहने के बदले में ऐसी कोई स्किल प्राप्त कर ले और देश में कोई ना कोई ऐसे व्यवसाय में योगदान दे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। जिस तरह से प्रधानमंत्री कहते हैं कि 125 करोड़ लोग अगर एक कदम भी आगे बढ़ेंगे तो ये पूरा जो देश है वो 125 करोड़ कदम आगे बढ़ जाएगा। इस खास कार्यक्रम में सिर्फ इतना ही। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।